Hello everyone, welcome to projectswithdigambar. तो दोस्तों, इन द लास्ट video हमने अपने प्रोजेक्ट के अंदर वॉइस रिकॉग्नाइजेशन का backend किया था। तो आज की इस वीडियो में हम अपने backend के टेक्स्ट को Frontend पर डिस्प्ले करवाने वाले हैं। मींस हम क्या करेंगे, अपने backend को कनेक्ट करने वाले हैं Frontend के साथ। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हम इस वीडियो पर 50 लाइक्स का टारगेट रखते हैं, तो जल्दी से जाके वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, backend को Frontend के साथ कनेक्ट करने के लिए हमें उसकी थ्योरी सबसे पहले अंडरस्टैंड करनी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि हमारा जो backend है वो है हमारी python, और जो Frontend है वो है JavaScript, इसमें इंक्लूडेड है HTML और CSS भी, ठीक है। सो जो HTML CSS है उसे जो मैनिपुलेट करता है वो करता है हमारा JavaScript. सो हम क्या करेंगे गाइस, बेसिकली backend को Frontend के साथ कनेक्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर main dot P Y यानी कि python में हम क्या करते हैं, कुछ ऐसे फंक्शंस राइट करते हैं जो एक्सेसिबल हो मेन डॉट जी एस से, और मेन डॉट जी एस में कुछ ऐसे फंक्शंस हम लिखते हैं, यानी कि JavaScript में हम कुछ ऐसे फंक्शंस बनाते हैं जो कि डायरेक्टली एक्सेसिबल होते हैं हमारे backend से। सो ये एक दूसरे से फंक्शंस के साथ जो है अपना कम्युनिकेशन करते हैं। मीन्स python को अगर लगा हमें कुछ Frontend पे डिस्प्ले करवाना है तो ये क्या करेगा, python Frontend के फंक्शंस को कॉल करेगा। और साथ ही में अगर Frontend को कुछ लग रहा है कि हमें backend के फंक्शंस को कॉल करना है या फिर backend में कुछ काम करवाना है, तो ये क्या करेगा, backend के कुछ फंक्शंस को अपने अंदर कॉल करेगा, बेसिकली JavaScript के अंदर कॉल करेगा, ठीक है। ये सो ये जो कम्युनिकेशन इनमें करवा रहा है, जो मिडल मैन है वो है ईल, ठीक है। ईल की मदद से हम python और JavaScript इन दोनों को कनेक्ट कर रहे हैं और इंटरचेंजेबली ये एक दूसरे से अपने फंक्शंस को डिलीवर कर रहे हैं, मीन्स एक दूसरे को फंक्शंस जो है सेंड कर रहे हैं। तो दोस्तों अब हम आ गए अपने वी एस कोड पर। सो दोस्तों, अगर हमें backend को Frontend के साथ कनेक्ट करवाना है तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा, एक कंट्रोलर नाम से एक Frontend की फाइल जो कि JavaScript फाइल होगी वो बनानी होगी। तो हम यहाँ पर बनाएंगे कंट्रोलर डॉट जी एस, ये JavaScript फाइल है। और अभी हमें इसे जो है index dot H T M L के अंदर लिंक करना होगा, तो हम यहाँ पर इसे लिंक करेंगे, लिखेंगे स्क्रिप्ट एस आर सी और कंट्रोलर डॉट जे एस। सो अभी हमने इसे यहाँ पर लिंक किया। नेक्स्ट काम हमारा क्या है, यहाँ पर कमांड डॉट पी वाई में जाना। तो गाइज हमने क्या किया था लास्ट वीडियो में, एक कमांड नाम से एक फंक्शन बनाया था जो कि हमारा था स्पीच रिकॉग्नाइजेशन वाला फंक्शन, ठीक है। तो अभी हमें इसी फंक्शन को जो है एक्सेसिबल करवाना है Frontend से। मीन्स हम क्या करने वाले हैं, backend को कनेक्ट करने वाले हैं इस Frontend के साथ। गाइज जैसे कि मैंने बताया था कि हम जो है कुछ ऐसे फंक्शंस को राइट करेंगे जो कि डायरेक्टली एक्सेसिबल होंगे हमारे Frontend से। तो हम इस फंक्शन को जो है इस मेन डॉट जी एस से एक्सेस करने वाले हैं, और इसे करने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पर एक इम्पोर्ट स्टेटमेंट लगानी होगी, इम्पोर्ट eel ठीक है, हमने ईल पैकेज को यहाँ पर इंपोर्ट कर लिया और इस टेक कमांड को एक्सपोज करना होगा। एक्सपोज मीन्स हम इसे एक्सेस करेंगे अपनी मेन डॉट जी एस से। तो इसे एक्सेस करने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पर एट दी रेट लगाना होगा और ईल डॉट एक्सपोज ये स्टेटमेंट यहाँ पर हमें लिखनी होगी, जिससे कि ये जो फंक्शन है ये हमारा एक्सपोज हो गया है। मीन्स हम इसे अभी मेन डॉट जी एस से एक्सेस कर सकते हैं। इसे यहाँ से एक्सेस करने के लिए हमें सबसे पहले एक काम करना होगा, इस कोड को हम रन करते हैं कि मैं किस फंक्शन, किस कॉल बैक की बात कर रहा हूँ। मीन्स हम जब भी इस माइक बटन पर क्लिक करेंगे तब ये जो फंक्शन है, ये वाला कमांड डॉट पी वाई का टेक कमांड फंक्शन, ये रन होना चाहिए। मीन्स स्पीच रिकॉग्नाइजेशन रन होना चाहिए जब भी मैं इस माइक बटन पर क्लिक करूँ। तो उसे करने के लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले इस फंक्शन को कॉल करवाना होगा मेन डॉट जी एस के अंदर इस माइक बटन के इवेंट हैंडलर से। तो यहाँ पर इसे कॉल करने के लिए हम क्या करेंगे, लिखेंगे ईल डॉट ये जो जो फंक्शन का नाम हमने बनाया था जो कि है टेक कमांड, और यहाँ पर हम लगा देंगे दो ब्रैकेट्स। और अभी हम क्या करेंगे, इसे रन करेंगे। और रन करने से पहले हमें क्या करना होगा, इस कमांड डॉट पी वाई को इंपोर्ट करना होगा इस मेन डॉट पी वाई के अंदर, क्योंकि सारी फाइल्स यहाँ से ही रन हो रही है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे फ्रॉम इंजन डॉट फीचर्स, कि फीचर्स हमारा पैकेज है, सॉरी फीचर्स नहीं, हमारा फाइल का नाम है कमांड इंजन हमारा पैकेज है, और इंपोर्ट कर लेंगे उसकी सारी फंक्शंस को। ठीक है, तो अब हम इसे रन करते हैं। सो गाइज यहाँ पर डायरेक्टली ये लिसन कर रहा है क्योंकि प्रॉब्लम क्या हुआ था, हमने जो कॉल किया था पिछली बार यहाँ पर इसे कमेंट नहीं किया, या फिर सॉरी इसे कमेंट नहीं किया। तो हमें क्या करना होगा, इन्हें यहाँ से एक तो हटाना होगा या फिर कमेंट कर लेना। तो मैं अभी इसे एक बार बंद करता हूँ यहाँ से, और हम किल कर लेंगे इस टर्मिनल को और फिर से यहाँ से इसे रन करते हैं। तो ये रन हुआ और अभी हमें क्या करना है, यहाँ पर इसे रन करवाना है। तो आप देख सकते हो गाइस कि ये लिसन कर रहा है और ये रिकॉग्नाइज भी कर रहा है।
तो अभी जो है इसने स्पीक नहीं किया, ठीक है। सो स्पीक क्यों नहीं किया ये हमें चेक करना होगा। कमांड डॉट पी वाई के अंदर गया और यहाँ हमने जो है स्पीक को कॉल ही नहीं किया है, ठीक है। तो स्पीक को हमें यहाँ पर कॉल करवाना होगा। सो स्पीक को कॉल करवाने के लिए जहाँ पर हमें यहीं पर ये मिल जा रही है क्वेरी, तो मैं एक बार यहाँ पर स्पीक को कॉल करवा लेता हूँ। हम इसमें क्वेरी को पास कर देंगे और फिर से एक बार इसे रन करते हैं। Hello Jarvis, how are you.
Hello Jarvis, how are you?
So guys आप देख सकते हो कि जो मैंने बोला उसने ये स्पीक किया। तो अभी हमें क्या करना है, जो हमने बोला है उसे यहाँ पर डिस्प्ले करवाना है, ठीक है। तो वो करने के लिए हम क्या करेंगे, इसे सबसे पहले क्लोज कर देंगे। तो दोस्तों जो टेक्स्ट है जो jarvis ने स्पीक किया उसे डिस्प्ले करवाने के लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले इंडेक्स में जाना होगा और यहाँ पर हमें समझना होगा कि बेसिकली क्या हो रहा है। तो आप देख सकते हो जो Siri वेव है उसमें हमने ये पी टैग लगाया था, ठीक है, जिससे कि हमें टेक्स्ट का पता चल रहा है कि jarvis टेक्स्ट क्या बोल रहा है या फिर आ, कौन सी प्रोसेस चालू है, जैसे कि रिकॉग्नाइजिंग की चालू है या फिर लिसनिंग की चालू है। तो उसे हमें समझने के लिए हमने यहाँ पर एक मैसेज बनाया था, Siri मैसेज, ठीक है। तो ये हमने क्लास बनाई थी, तो इसी क्लास को हमें चेंज करना होगा। मीन्स बेसिकली backend से हमें इसका जो टेक्स्ट है वो चेंज करना होगा। तो उसे करने के लिए हम क्या करेंगे, इस कंट्रोलर के अंदर एक फंक्शन बनाएंगे जो कि हम कॉल करने वाले हैं अपनी मेन डॉट सॉरी जो कि कॉल करने वाले हैं हम अपनी कमांड डॉट पी वाई से। तो वो जो फंक्शंस है वो टाइम बचाने के लिए मैंने ऑलरेडी राइट करके रखे हैं। तो ये बेसिकली वो फंक्शंस है JavaScript के। सो इस फंक्शन को मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया और इसका नाम मैंने रखा है हाँ डिस्प्ले स्पीक मैसेज। तो इन्हें डायरेक्टली कॉल करने से पहले हमें क्या करना होगा गाइस, यहाँ पर जे क्वेरी का डॉक रेडी करना होगा और इसके अंदर हमें इन फंक्शंस को डिफाइन करना है।
सो, मैंने इस फंक्शन को यहाँ पर डाल दिया जिसका नाम है डिस्प्ले मैसेज, ठीक है। और ये जो फंक्शन है इसका टेक्स्ट हम चेंज कर रहे हैं मैसेज से, मीन्स बेसिकली ये मैसेज हमें जो है अपनी कमांड डॉट पी वाई से मिलेगा, यानी कि ये जो क्वेरी का टेक्स्ट है ये, तो इसे हम यहाँ पर सेट कर लेंगे। फिर उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, टेक्सलेट जो हमने लाइब्रेरी डाली थी एनिमेशन के लिए, आपको याद होगा कि हमने सेकेंड या फर्स्ट या सेकेंड वीडियो में जो है टेक्सलेट लाइब्रेरी का यूज़ किया था टेक्स्ट को एनिमेट करने के लिए, तो हमें उसे फिर से रीसेट करना होगा, इसलिए हमने स्टार्ट एट्रीब्यूट यहाँ पर डाल दिया उसका। तो अभी हम क्या करेंगे, इस फंक्शन को यानी कि डिस्प्ले मैसेज को कॉल करेंगे अपनी कमांड डॉट पी वाई से। सो इसे कॉल करने के लिए हमने इस फंक्शन को बेसिकली यहाँ से कॉपी किया और कमांड डॉट पी वाई में हम जाएंगे और अभी हमें ये जो फंक्शन है ये हर बार हमें चेंज करना है, मीन्स वो टेक्स्ट चेंज करना है। जब लिसनिंग होगा तब भी हमें टेक्स्ट चेंज करना है, जब रिकॉग्नाइज दिखेगा तब भी हमें टेक्स्ट को चेंज करना है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस फंक्शन को पेस्ट कर देंगे और सबसे पहले हमें यहाँ पर लगाना होगा ईल डॉट और उसके आगे इस फंक्शन को, और इस फंक्शन के अंदर हमें ये टेक्स्ट को पास करना है, यानी कि लिसन कर रहा है ये पता चलने के लिए हम इसे कॉपी करेंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। और सेम इसी तरह इस फंक्शन को हम यहाँ पर कॉपी करेंगे और सेम यहाँ पर कॉल करेंगे इस रिकॉग्नाइजिंग के अंदर, मीन्स हमें पता चले कि ये रिकॉग्नाइज कर रहा है। मैं रिकॉग्नाइज को यहाँ पर कॉपी कर लूँगा और यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। साथ ही में इस क्वेरी को हमें डिस्प्ले करवाना है और क्वेरी को डिस्प्ले करवाने के लिए हम क्या करेंगे, इस फंक्शन के प्रिंट स्टेटमेंट के नीचे रिकॉग्नाइजिंग को कॉल करेंगे, सॉरी क्वेरी को इसमें पास कर देंगे। फिर से मैंने डिस्प्ले को यहाँ से कॉपी किया, फिर यहाँ पेस्ट किया और इसके अंदर अभी हमें क्वेरी को पास कर देना है। क्वेरी को पास करने के लिए हम लिखेंगे क्वेरी और आ, यहाँ पर कुछ गलती हो गई मुझसे, अलाइनमेंट, ठीक है। सो मैंने सेव किया और अब हम इसे रन करते हैं। हेलो jarvis, जय श्री राम। सो आप देख सकते हो गाइज यहाँ पर जो टेक्स्ट है वो चेंज हो रहा है।
Hello Jarvis Jai Shri Ram.
तो अभी हमारा नेक्स्ट काम क्या है गाइज कि जब भी यहाँ की प्रोसेस कंप्लीट हो जाए, जैसे कि backend में कुछ फंक्शन हमें रन किया था या फिर कुछ कमांड दी थी, वो कंप्लीट होने के बाद हम फिर से अपने हुड पर वापस लौट जाए। तो उसे करने के लिए हमें क्या करना होगा, जब भी ये ख़त्म होगा तब हमें एक फंक्शन कॉल करवाना होगा जिससे कि जो हमारा डिस हुड है वो डिस्प्ले हो। और वो करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ से क्लोज कर देंगे। फिर उसके बाद हम फिर से कंट्रोलर के अंदर एक और फंक्शन बनाएंगे और वो फंक्शन भी मैंने यहाँ पर ऑलरेडी लिख के रखा है, तो मैंने इसे कॉपी किया और इस फंक्शन को यहाँ पर पेस्ट किया। फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर लेते हैं। सो, यहाँ पर जो फंक्शन है वो है डिस्प्ले हुड, यानी कि जो हुड है वो हमें फिर से वापस डिस्प्ले करवाना है। और उसे डिस्प्ले करवाने के लिए हमने यहाँ पर क्या लिखा, एक एट्रीब्यूट था हमारा हिडन, जो कि फॉल्स हमने कर दिया ओवल का। ओवल यानी कि उस यहाँ से हम क्या कर रहे हैं बेसिकली मेन डॉट जे एस से उस ओवल को हाइड कर रहे हैं, यानी कि हिडन ट्रू। जब भी हम माइक पर क्लिक करेंगे तो हमें Siri दिखनी चाहिए और Siri वेव को हम डिस्प्ले करवा रहे हैं, यानी कि उसका हिडन जो है वो फॉल्स है, यानी कि वो डिस्प्ले होगा। और जब उसका काम ख़त्म हो जाएगा तब हमें क्या करना है, उस Siri वेव को हाइड करवाना है और ओवल को डिस्प्ले करवाना है। तो उसके लिए मैंने ये स्टेटमेंट यहाँ पर रखा दी, एट्रीब्यूट हिडन फॉल्स और हिडन ट्रू, Siri वेव को हिडन ट्रू। ओके, सो अभी हमें इसे कॉल करवाना है शो हुड को। शो हुड को हम कॉल करने के लिए यहाँ से कॉपी करेंगे और सेम वही मेथड मेन डॉट जे एस के अंदर मैं गया, सॉरी मैं गया कमांड डॉट पी वाई के अंदर, और यहाँ पर हमें उस फंक्शन को यहाँ पर ऐड करना है। सो स्पीक के नीचे बेसिकली हम इस चीज़ को जो है स्पीक के अंदर भी डाल सकते हैं कि एक बार उसने स्पीक किया तो आ, ये फंक्शन जो है वो रन होगा, पर हम अभी के लिए इसे यहीं पर डाल देते हैं स्पीक के नीचे, और यहाँ पर हमें लगाना होगा ईल डॉट। सो मैंने यहाँ पर इसे सेव किया और कंट्रोलर में भी सेव कर लिया, और अब हम इसे यहाँ पर रन करते हैं। Hello Jarvis, how are you.
Hello Jarvis, how are you?
फिर से एक बार हम इसे रन करके देखते हैं। Hello guys, like this video and subscribe this channel.
Hello guys, like this video and subscribe this channel.
तो दोस्तों इस तरह से हमने अपने backend को जो है अपने Frontend के साथ कनेक्ट किया और जो टेक्स्ट है उसे डिस्प्ले करवाया। तो गाइज आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a good day.